Hello everyone, welcome back to Differential Academy. आज है 11th of July 2020। आज के सेशन में हम सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs को देखेंगे और जितने भी Current Affairs देखेंगे उसके साथ मैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी बताऊंगा जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और जब भी आप ये वीडियो को देखोगे तो हर क्वेश्चन देखने के बाद आपको पहले वीडियो पॉज करना है और पॉज करने के बाद क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है ताकि पता लगे कि आपकी प्रिपरेशन किस हद तक अच्छी चल रही है और आपको कितना रिक्वायरमेंट है अपने इंप्रूवमेंट के लिए, ठीक है। देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, देखिए हमारा क्या है आपका आज का, Which nation has formally announced the withdrawal from WHO? देखिए WHO की फुल फॉर्म है आपकी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। अभी रिसेंटली क्या है कि एक कंट्री ने अपना जो नाम को विड्रॉ कर लिया है WHO के अंदर से, तो कौन सा कंट्री है देखिए क्वेश्चन में पूछा गया है हमारे पास, ऑप्शन है जापान है, यूनाइटेड स्टेट्स है, ऑस्ट्रेलिया है, जर्मनी है। तो रिसेंटली क्या है यूनाइटेड स्टेट्स ने अपने नाम को विड्रॉ कर लिया है। बेसिकली क्या चल रहा था, जब से कोविड नाइन्टीन जो हमारा पेंडेमिक फैला हुआ है तो यूनाइटेड स्टेट्स का कहना था कि भाई जो WHO है वो क्या कर रहा है, हमारा चाइना का जो फेवर लेके काम करता है और चाइना के जो पॉलिसीज़ हैं उनको सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। और कहीं ना कहीं उन्होंने इनको ब्लेम भी किया था कि ये रिस्पॉन्सिबल हैं कि इन्होंने उस टाइम को रोका क्यों नहीं जब ये हमारी रिसर्च चल रही थी कोविड नाइन्टीन फैलने से पहले, ठीक है। तो इसके लिए उन्होंने काफ़ी सारा रिस्ट्रिक्शन लगाए थे और उन्होंने मई मंथ में इन्होंने बोला था कि जो फंड वो जो देते हैं WHO के अंदर आपके डेवलपमेंट के लिए, आपके जो हेल्थ डेवलपमेंट के लिए अक्रॉस the world, उसको इन्होंने क्या कर दिया था, होल्ड कर दिया था। बट अब फाइनली क्या है इन्होंने अपना नाम को विड्रॉ कर लिया है, तो option B will be the right answer. और अभी रिसेंटली 6 जुलाई को इन्होंने क्या है ऑफिशियली नोटिस किया है जो कि साइन किया गया था बाय स्टेट सेक्रेटरी, ठीक है। और उनका नाम क्या है, माइक पोम्पियो, ठीक है। देखिए हर क्वेश्चन से रिलेटेड आपको मैं कुछ फैक्ट्स बताऊंगा, because क्या होता है कोई भी न्यूज़ अगर फ्लैश होती है तो उससे रिलेटेड फैक्ट्स भी आपको पता होना चाहिए। कई बार क्या होता है एग्जैक्ट न्यूज़ ना डाल के कई बार क्या होता है उससे रिलेटेड फैक्ट्स पर बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है। देखिए जैसे रिसेंटली कौन किसने साइन किया था, स्टेट सेक्रेटरी का नाम पूछ लेंगे, कौन सी डेट को आपको जो छः जुलाई जैसे इसमें पूछा गया है, कौन सी पर्टिकुलर डेट को इसको क्या कर दिया है इन्होंने अपने नाम को विड्रॉ किया है, ठीक है। और देखिए आप बात करते हैं कुछ क्वेश्चंस के बारे में। मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा जिनका जवाब आपने मुझे कमेंट्स में देना है ताकि मुझे पता लगे कि आप कितने अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे हैं Quiz के अंदर, ठीक है। तो आपको मुझे बताना है where is the WHO headquarter, आपको हेडक्वार्टर के बारे में बताना है और अभी रिसेंटली इसके डायरेक्टर जनरल हैं वो कौन है, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट इसको देख रहे हैं पहले आप क्वेश्चंस को जवाब दीजिए और उसके बाद मैं एट the last मैं इसको क्या करूँगा, हर क्वेश्चन के जवाब दूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए हमारा, to which field Jagdeep belongs to. अभी रिसेंटली क्या है हमारे जो एक एक्टर थे हमारे बॉलीवुड के, वो जगदीप, जिनको निक नेम था जिनका जगदीप, जो उनका जो क्या था आपका जो पॉपुलर नेम था या पिक्चर का नेम था उससे ये फेमस थे। तो ये क्या है हमारे अभी क्या है एक्टिंग से बिलोंग करते हैं। ये कौन सी फिल्म में इन्होंने किरदार निभाया था, ये हमारे जैसे हमारी जो फिल्म थी शोले उसमें भी काम किया है इन्होंने, अंदाज़ अपना अपना में काम किया है। तो अभी रिसेंटली इनकी एज 81 थी और इनका फुल नाम था देखिए सैयद इश्तियाक अहमद जाफरी। ये हमारे जो जावेद जाफरी हैं इनके फादर थे, ठीक है। और ये इनका जो फोटो है देखिए आपने इन्होंने देख इनको देखा होगा, काफ़ी सारी मूवीज़ में इन्होंने काम किया है, शोले, अंदाज़ अपना अपना और भी काफ़ी सारी फेमस मूवी हैं। एक हमारे क्या थे कॉमेडियन थे, एक्टर थे हमारे। तो आपका कई बार क्वेश्चन आता है कि अभी जो इनका रिसेंटली जो इनकी डेथ हुई है वो उनका जो कौन से फील्ड से बिलोंग करते थे, तो आपको पता होना चाहिए एक्टिंग से बिलोंग करते थे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, which country launches the digital haat. अभी रिसेंटली किस कंट्री ने डिजिटल हाट को लॉन्च किया है? ऑप्शन है हमारे पास बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका, इंडिया। अभी रिसेंटली क्या है देखिए, बांग्लादेश ने अभी रिसेंटली डिजिटल हाट को लॉन्च किया है। बेसिकली इसका जो मेन क्या है, मोटो क्या है इसका, जो हमारी अभी ईद उल ज़हा अभी आ रही है twenty thirty first of July से लेके फर्स्ट ऑफ अगस्त रहेगी, इसके लिए इन्होंने इसको लॉन्च किया है for the online sale of sacrificial animals. जितने, क्योंकि देखिए ईद पर क्या होता है, ये कुर्बानी की जो इनकी रस्म होती है उसके लिए जितने भी हमारे एनिमल्स हैं उनकी सेल करने के लिए, ताकि क्या है आपका जीरो कॉन्टैक्ट तरीके से रहें और हमारे कोविड नाइन्टीन के जो माहौल में इन्होंने इसको लॉन्च किया है ताकि कुर्बानी के लिए जितने भी एनिमल्स हैं उनकी सेल की जा सके, ठीक है। Option A will be the right answer by the Bangladesh country, ठीक है। आपको बताना है कि who is the prime minister of Bangladesh. अभी रिसेंटली जो इनके प्रधानमंत्री हैं वो कौन है और अभी बांग्लादेश का जो करेंसी है वो क्या है। देखिए करेंसी, प्राइम मिनिस्टर और अभी रिसेंटली इनके जो प्रेसिडेंट होते हैं कंट्रीज़ के, इन पर बेस्ड काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो आपको इसको मुझे कमेंट्स में बताना है who is the prime minister and what is the currency of Bangladesh, ठीक है। Next question is which which minister has represented the fourth edition of climate action. अभी रिसेंटली क्लाइमेट एक्शन के लिए फोर्थ एडिशन जो हुआ था उसमें कौन से हमारे मिनिस्टर ने रिप्रेजेंट किया था इंडिया को, ठीक है। ऑप्शंस हमारे पास है राजनाथ सिंह, अमित शाह, पीयूष गोयल और Prakash Javadekar. That means option D will be the right answer. जो हमारे अभी जो प्रकाश जावड़ेकर जो मिनिस्टर हैं, हमारे यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं प्रकाश जावड़ेकर जी, इन्होंने क्या किया है, रिप्रेजेंट किया है इंडिया को fourth edition of climate action के अंदर, ठीक है। और जो कि हमारी को चेयर्ड बाय यूरोपियन यूनियन है, China and Canada. They are also focus on economy recovery plans along the Paris agreement, ठीक है। और हमारी इकोनॉमी रिकवरी प्लान और इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए ये सब हमारी जो काम करती हैं, ये जितने भी हमारी ऐसी जो प्रोग्राम्स होते हैं, ठीक है। तो option D will be the right answer. Next is NSDC has collaborated with fill in the blank to provide digital skill. अभी रिसेंटली एनएसडीसी ने क्या किया है, कोलेबरेट किया है किसके साथ, to provide the digital skill provide करने के लिए। ऑप्शन है हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, फेसबुक या टेलीग्राम। तो option A will be the right answer. अभी रिसेंटली माइक्रोसॉफ्ट ने क्या किया है, इसके साथ कोलेबरेट किया है टू डिजिटल स्किल्स प्रोवाइड करने के लिए। और एनएसडीसी की फुल फॉर्म क्या है, देखिए national skill development corporation and Microsoft has partnered provided for free learning resource and conduct the awareness drive for youth for the India in next twelve month, ठीक है। अब नेक्स्ट आने वाले बारह महीनों के लिए ई लर्निंग को प्रमोट करने के लिए ई स्किल इंडिया पोर्टल के तहत एनएसडीसी ने क्या है, माइक्रोसॉफ्ट के साथ क्या करा है, एक कोलेबरेट किया है, ठीक है। और आपको बताना है who is the CEO and managing director of NSDC. NSDC का फुल फॉर्म है आपका नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। जितने भी स्किल इंडिया को लेकर जितनी भी बात चल रही है देखिए उसी को प्रमोट करने के लिए एक तरीके से क्या है मुहिम छेड़ी गई है। और बिकॉज आने वाले टाइम में क्या है एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा दिया जाए, स्किल इंडिया को प्रॉपर डेवलप करने के लिए ये सारे प्रोग्राम चलाए जाते हैं, ठीक है।
Next question is who is the appointed as the CEO of UKIBC? Jayant Krishna है, शिखा शर्मा है, रिचर्ड हेराल्ड है और आपके इंजेटी है, ठीक है। आप देखिए कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका, A will be the right answer. अभी रिसेंटली क्या है, जयंत कृष्णा को सीईओ बनाया गया। UKIBC का फुल फॉर्म है आपका यूनाइटेड किंगडम बिजनेस काउंसिल, ठीक है। अभी इनको क्या बनाया गया, रिसेंटली इनको सीईओ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाया गया। और देखिए इनके जो इससे इनसे जो पहले थे वो आपके क्या है, रिचार्ड हेल्ड थे आपके, और जो इनको रिप्लेस करके इनको बना दिया गया है। Option B will be the right answer, ठीक है। ये हमारे क्या थे, इनसे पहले थे, और he is the first Indian based CEO हैं जो यूकेआईबी के, हमारे बिजनेस काउंसिल के, यूके बिजनेस काउंसिल के अभी सीईओ बने हैं, तो पहले इंडियन है, that means ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी आने वाले एग्जाम्स के लिए, ठीक है। With whom Ola has collaborated for digital payment. अभी रिसेंटली जो ओला कैब सर्विस है इसने किसके साथ क्या किया है, कोलैब किया है ताकि डिजिटल पेमेंट्स को बढ़ावा दे सके। तो ऑप्शन है हमारे पास गूगल पे, फ़ोन पे, अमेजॉन पे और पेटीएम, ठीक है। Option B will be the right answer. अभी रिसेंटली इसने क्या किया है, फ़ोन पे के साथ जो कहाँ अभी रिसेंटली क्या करा है, इन्होंने कोलैबोरेट किया है ताकि जितने भी पेमेंट्स के मेथड हैं वो अच्छे से वो यूज़ कर सकें। और इन्होंने देखिए आल्सो लॉन्च किया है एक ride safe in India during COVID nineteen for digital payment. और राइड सेफ इन इंडिया एक इन्होंने जो मुहिम स्टार्ट की थी, इसके तहत ये डिजिटल पेमेंट को प्रमोट कर रहे थे ताकि जीरो कॉन्टैक्ट आपका वो रहे और आपने कोई भी जो प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े ड्यूरिंग द पेंडेमिक आपका जो सेशन चल रहा है, ठीक है। आपको बताना है देखिए who is the CEO of Ola services and headquarter of Ola services कहाँ पे है, आपको मुझे ये बताना है, ठीक है। और फ़ोन पे का हेडक्वार्टर भी आपको मुझे कमेंट्स में बताना है। जितने भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि सभी को इसका बेनिफिट मिल पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए हमारे पास I R A I is name after which personality. अभी I R A I है किस ने किसकी पर्सनैलिटी के बाद इसका जो नेम का चेंज किया गया है। देखिए ऑप्शन है हमारे पास जवाहरलाल नेहरू, अटल बिहारी वाजपेयी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी या लाल बहादुर शास्त्री। तो option C will be the right answer. अभी रिसेंटली जो इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट है आपका झारखंड के अंदर, इसका नेम हमारा चेंज करके क्या कर दिया है, new administrative and academic building after the Bharatiya Jan Sangh former founder हैं, जितने भी हमारे भारतीय जनसंघ के जो फाउंडर थे हमारे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पे इसका नाम चेंज कर दिया गया है। तो कई बार पूछ लेते हैं क्वेश्चन भाई I R A I की फुल फॉर्म क्या है, तो ये है हमारा इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि झारखंड के अंदर है, इसका रिसेंटली नाम बदल के डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के ऊपर चेंज किया गया है, ठीक है। Option A will be the, option C will be the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which butterfly has been named as India largest butterfly. हाल ही में क्या है अभी कौन सी बटरफ्लाई को इंडिया की लार्जेस्ट बटरफ्लाई का नाम दिया गया है, तो option A will be the right answer, golden bird wing butterfly, ठीक है। तो ये गोल्डन बर्ड विंग बटरफ्लाई इसको रिसेंटली अभी क्या है largest butterfly of the India का अभी इसको क्या दिया गया है, नेम दिया गया है, ठीक है। आपको बताना है who are the prime minister of Sri Lanka and Maldives. Maldives और श्रीलंका का बताना है बिकॉज ये मालदीव श्रीलंका क्यों है आप इसके बारे में डिस्कस करते हैं। देखिए The female and golden bird wing butterfly with the 194 mm wing span and recorded as the largest and wanker butterfly, ठीक है। तो इसकी जो लेंथ है हमारी 194 mm है इसके बर्ड विंग की, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने इसीलिए पूछा है बिकॉज कल भी इस क्वेश्चन का मुझे काफ़ी सारे क्वेश्चन बच्चों ने गलत जवाब दिया था, तो आज मुझे दोबारा ये क्वेश्चन पूछना पड़ा है। Who are the prime minister of Sri Lanka and Maldives? और रिसेंटली मालदीव और श्रीलंका के लिए एक न्यूज़ आई थी, आपको बताना है वो न्यूज़ किस टॉपिक पे रिलेटेड थी और जो कि मैंने कल ऑलरेडी डिस्कस करी हुई है। जिन लोगों ने देखी पुराने वीडियो नहीं देखे उन्होंने, उनके लिए मैंने नीचे प्लेलिस्ट का लिंक दे रखा है, वहाँ से जाके पुराने करंट अफेयर देख सकते हैं, बिकॉज करंट अफेयर का सेशन हर एग्जाम्स के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये जो बटरफ्लाई है इसको हमारा सबसे बड़ी बटरफ्लाई का जो दर्जा दिया गया है, जो हमारी क्या नाम है इसका, इंडिया लार्जेस्ट बटरफ्लाई, इसको बोलते हैं गोल्डन बर्ड विंग बटरफ्लाई, ठीक है। बिकॉज इसके जो बर्ड विंग क्या हैं गोल्डन कलर के हैं हल्के से, और ये इसका देखो कितनी खूबसूरत है देखने में, तो ये बटरफ्लाई के ऊपर बेसिकली इसको पूछा गया है, ठीक है। What is the rank of India in GRETIS to 2020? अभी रिसेंटली क्या है, ग्रेटी 2020 में इंडिया की जो रैंक है वो आपकी थर्टी सिक्स रैंक रही है विद द स्कोर ऑफ आपका कितना रहा है 2.69 इंडिया का स्कोर रहा है, ठीक है। आपको बताना है इस इंडेक्स में टॉप किसने किया है, ठीक है। और ग्रेटी की फुल फॉर्म होती है global real estate transparency index. जो इतनी भी हमारी रियल एस्टेट के लिए जो पॉलिसीज़ हैं वो कितना ट्रांसपेरेंसी लेके चली गई है इसके अंदर, तो इसके अंदर एक लिस्ट जारी की जाती है हमारी, ठीक है, जोन्स लैंग लैसले ने, ठीक है, J L L has release the global real estate agency, जिसमें टॉप किस कंट्री ने किया ये आपको मुझे बताना है। और बात करते हैं, देखिए इंडिया का स्कोर 2.69 था और 163 इसमें क्या है सिटीज़ और आपके 99 कंट्रीज़ को इसका सर्वे किया था, जिसमें इंडिया की जो रैंक है वो आपकी थर्टी फोर्थ रैंक है, ठीक है। थर्टी फोर्थ रैंक इंडिया ने इसको रिसीव करी है, ठीक है यहाँ पे। तो ये देखिए सारे करंट अफेयर थे हमारे आपके आज के करंट अफेयर। तो जो भी बच्चे इसको सेशन को देख रहे हैं, आप सेशन को सब्सक्राइब कीजिए और आपका वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए, ताकि मुझे पता लगे कि कितने स्टूडेंट्स को देख रहे हैं, और कोई मुझे अपने फीडबैक जरूर दे दीजिए, ताकि मैं आने वाली वीडियोस में अपने आप को बहुत अच्छे से इंप्रूव कर पाऊँ और आपके लिए बहुत अच्छा कंटेंट प्रिपेयर कर पाऊँ, ठीक है। आप देखिए जितने भी स्टूडेंट्स हम जो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हैं या फिर इंजीनियरिंग जो अभी इंजीनियरिंग में कंप्लीटली अभी एनरोल हुए हैं, तो उनके लिए एक छोटी सी अनाउंसमेंट है कि अब हम नेक्स्ट वीक से क्या है इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स के सेशन स्टार्ट करेंगे। तो आप अगर आपको कोई भी सजेशन देना है तो आप मुझे कमेंट्स में लिख सकते हैं, ठीक है। और जनरल साइंस के लिए ऑलरेडी मैं इंडियन पॉलिटी कवर कर चुका हूँ, जिसके चार आवर्स में मैंने कंप्लीट इंडियन पॉलिटी को रिवाइज कराया है, ठीक है, कंसाइज वे में, और शॉर्ट ट्रिक समझाई है उसमें कि कैसे आपने इंडियन पॉलिटी को कवर करना है फोर लेक्चर के अंदर, ठीक है। अब हम स्टार्ट करेंगे इंडियन ज्योग्राफी का, तो stay tune to Differential Academy. और कोई भी प्रॉब्लम होती है रिगार्डिंग द प्रिपरेशन, आप डायरेक्ट मुझे मेल कर सकते हैं, मैंने पर्सनल आईडी को भी मेल में दिया हुआ है, ठीक है। तो बी डिफरेंट बी डिफरेंशियल, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay home stay safe.